नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम बात करने वाले हैं कि भारत और पाकिस्तान के बीच में एक समझौता हुआ था, परमाणु समझौता जो कह सकते हैं, या फिर इसका एक लंबा नाम है, अभी मैं उसके बारे में बता दूंगा। दोनों देश इस समझौते के अकॉर्डिंग 1991 के अंदर हुआ था, तब से लेकर अब तक 2022 आ चुका है, हर साल अपनी रिपोर्ट एक्सचेंज करते हैं। वो रिपोर्ट क्या है? वो रिपोर्ट ये है कि दोनों देश एक दूसरे को ये बताएंगे कि हमारे परमाणु रिएक्टर कहां कहां पर हैं। मतलब आप सोच सकते हैं एक ऐसा समझौता जहां पर पाकिस्तान बार बार कहता रहता है कि बम, बम मैं बम फोड़ दूंगा, बम फोड़ दूंगा, मेरे पास भी परमाणु पावर है, न्यूक्लियर पावर है, मैं ये कर दूंगा। तो बावजूद इसके भी एक ऐसा समझौता हुआ है कि आप भारत को ये बताएंगे कि आपके परमाणु रिएक्टर कहां कहां चल रहे हैं, क्या क्या कार्यक्रम उसमें अंदर चल रहे हैं, ये सारी चीजें जो है वो भारत को बताएंगे। और सेम काम भारत जो है वो ये पाकिस्तान को इन्फॉर्मेशन देगा। तो ऐसा एग्रीमेंट जो हुआ हुआ है वो 1991 से हुआ है और अभी भी ये चल रहा है। भले ही कितने ही तनावपूर्ण संबंध दोनों देशों के बीच में रह गए हों, लेकिन ये समझौता आज भी कायम है और दोनों देश जो हैं वो ये रिपोर्ट एक दूसरे के साथ एक्सचेंज करते आ रहे हैं। और आज जो 1 जनवरी 2022 के अंदर ये रिपोर्ट एक्सचेंज की गई है वो थर्टी फर्स्ट यानी इकतीसवीं रिपोर्ट थी है, ठीक है। तो ऐसा क्या हुआ कि भाई ये जो परमाणु समझौते की जरूरत आ पड़ी और पाकिस्तान क्या इतना आ, मतलब समझदार निकल गया कि उसने समझा कि ठीक है भाई हम भी आपके एक दूसरे के साथ शेयर कर लेंगे और इस शेयर करने की जरूरत भी क्या है इसको भी हम समझने वाले हैं। पाकिस्तान इतना आ, मतलब अच्छा तोड़ना है ये तो भैया बाप ने इसके ऊपर प्रेशर दिया, बेटा माना कि बेटा मान जाओ, तो ये मान गया था, तब इसने इन्फॉर्मेशन दी थी, आ, मतलब इस एग्रीमेंट के ऊपर इसने साइन किए थे। अभी हम जानेंगे कि भारत ने एक, एक ऑपरेशन चलाया था जिस ऑपरेशन के चलते इसकी जो पाकिस्तान की हवा की टाइट हो गई थी और उस हवा टाइट के होते हुए खुद सामने से आया था कि ठीक है बापूजी हम आपकी बात मान रहे हैं और हम एग्रीमेंट करने के लिए तैयार हैं, तो ये मान गया था उस वक्त, ठीक है। तो वो हम चीजें जानेंगे। अभी क्या हुआ है, आदान प्रदान की गई है, यानी जो रिपोर्ट है कि बाहर कि कहां पर दोनों देशों के बीच में जो ये न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन है उसकी Facilities हैं वो कहां कहां है, ये इंफॉर्मेशन जो है वो आदान प्रदान की गई है, एक्सचेंज की गई है दोनों देशों के बीच में। क्लियर। अच्छा, ऊपर हिंदी में नीचे इंग्लिश में, तो मैंने जैसे अपनी पिछली वीडियोस में कहा है कि इंग्लिश इंग्लिश को थोड़ी सी कम प्रायोरिटी देते हुए उसको नीचे रखा है, छोटे छोटे अक्षरों में रखा है, हिंदी को थोड़ी ज़्यादा प्रायोरिटी दे दी है मैंने और उसको बड़े बड़े अक्षरों में ऊपर रख दिया, ठीक है। खुश हो जाना आप। अब क्या करना है, ये जो समझौता हुआ था, समझौता क्या था, prohibition of attack against nuclear installation and facilities. जब ये हुआ था, इस समझौते का आर्टिकल 2 है। आर्टिकल 2 ये कहता है कि दोनों देश एक दूसरे के जो परमाणु प्रतिष्ठानों पर यानी न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन और जो Facilities हैं उनकी रिपोर्ट एक दूसरे को साझा करेंगे। ये कहां लिखा गया है, ये जो समझौता है इसके आर्टिकल 2 में यह बात बोली गई है, ठीक है। ये हर साल ए, पहले साल की मतलब हर साल की पहली तारीख को यानी 1 जनवरी को रिपोर्ट जो है वो एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं। अभी हुई है 1 जनवरी 2022 में। और एक और समझौता होता है, वो समझौते का नाम है काउंसलर एक्सेस काउंसलर एक्सेस समझौता। ये 2008 मई 2008 में हुआ था और इस समझौते के तहत क्या बात हुई थी कि ये बात हुई थी कि दोनों देश जो हैं अब ये भी बताएंगे कि एक दूसरे की जेल में एक दूसरे के देश के कितने नागरिक जो हैं वो कैद हैं। बोले तो कि भारत ये बताएगा पाकिस्तान को कि पाकिस्तान के कितने नागरिक भारत की जेल में बंद हैं और पाकिस्तान ये बताएगा भारत को कि पाकिस्तान की जेल में भारत के कितने नागरिक कैद हैं। और ये रिपोर्ट वो कब एक दूसरे के साथ साझा करेंगे? वो हर साल 1 जुलाई को ये रिपोर्ट एक दूसरे के साथ साझा करेंगे या एक्सचेंज करेंगे। और ये परमाणु वाली कब करेंगे? 1 जनवरी को करेंगे। क्लियर हुई ये बात? ओके, ये बात इंडियन एक्सप्रेस में आई हुई है, द, The Indian Express के अंदर आप ये चीजें देख सकते हैं, वहीं से सारी चीजें लेके आए हुए हैं। ओके, आगे चलते हैं। अब इसमें क्या हो रहा है, देखिए 1998 के अंदर तो ये साइन हो गया था, ऐसे माना नहीं था पाकिस्तान, इसको मनाया था हमने, ठीक है। 1991 के अंदर इसकी पुष्टि की गई थी, हाँ ठीक है भैया ये एग्रीमेंट हो जाता है। फिर ये जो हुआ है इसके अंदर 31वां ये आदान प्रदान है, ठीक है। हर साल ये होता है, कभी रुका नहीं है, भले कितने ही संबंध खराब रहे हो, तनावपूर्ण रहे हो, अच्छे रहे हो, लेकिन ये इंफॉर्मेशन एक दूसरे के देश के साथ शेयर करते आए हैं। देखिए शेयर करने का रीजन ये है कि देखिए जहां पर न्यूक्लियर रिएक्टर चल रहे हैं, हुआ कि एक देश ने आया कि वहां पर ही बम फोड़ दिया, तो यार त्राहिमा त्राहिमा ही मच जाएगा वहां पर, तो पूरा का पूरा देश यार दुश्मनी के, दुश्मनी के आड़ के अंदर पूरे के पूरे देश को थोड़ा बर्बाद किया जा सकता है। तो वहां पर एक ये रिक्वायरमेंट आ पड़ी थी, अभी आएंगे उस चीज के ऊपर। अब इस एग्रीमेंट में क्या-क्या चीजें कवर की जानी है, इस एग्रीमेंट में जो कवर किया जाना है वो कवर किया जाना है न्यूक्लियर पावर रिसर्च रिएक्टर कहां कहां है वो बताएंगे, या कितने हैं वो बताएंगे, फ्यूल का निर्माण हो रहा है वो बताएंगे, यूरेनियम का इनरिचमेंट यानी संवर्धन यानी उसको बढ़ाया जा रहा है वो बताएंगे, कितना बढ़ा लिया भाई आपने, आइसोटोप का पृथक्करण यानी सेपरेशन इसके बारे में आप बताएंगे, या फिर आप ये भी बताएंगे कि आपने जो न्यूक्लियर है, जो न्यूक्लियर है वो कहां पर स्टोर करके रख रखा है, उसके लिए आपने कोई इंस्टॉलेशन की है या नहीं की है, उसके बारे में भी आप दूसरे एक दूसरे के देश को ये रिपोर्ट में बताएंगे। ये सारी चीजें जो है इस रिपोर्ट के अंदर कवर की जाएंगी, क्लियर, या फिर इस एग्रीमेंट के अंदर चीजें आती हैं। अब क्यों जरूरत पड़ी, क्या था? देखिए 1981 के अंदर इजराइल ने बगदाद में, जो इराक का, इराक में बगदाद है, वहां पर ये न्यूक्लियर पावर, न्यूक्लियर रिएक्टर था और उस न्यूक्लियर रिएक्टर के के आसपास इजराइल ने अपनी हवाई जहाज भेज के वहां पर बम फोड़ दिया। जो बम फोड़ा उससे सारे देशों के अंदर एक तरीके का ये मैसेज पहुंचा कि ऐसा अगर किया जाएगा तो भैया पूरा का पूरा देश बर्बाद हो जाएगा, ये तो बहुत ज्यादा तबाही मचा देगा। तो वहां पर यहाँ ये जो हमला हुआ था, ये जो बम फोड़ा गया था, यहाँ से भारत को लगा कि हाँ भाई ये एक ऐसा समझौता होना चाहिए, या फिर एक यहाँ पर आवश्यकता पड़ी थी कि दोनों देश एक दूसरे के ये बताएंगे कि कहाँ कहाँ पर उनके रिएक्टर हैं, कहाँ कहाँ पर ये कार्यक्रम चल रहा है न्यूक्लियर को लेकर। तो ये सारी चीजें एक दूसरे के साथ वो शेयर करेंगे ताकि वहां पर बम ना फोड़ दें। क्लियर। अब यहां पर देखिए स्माइलिंग बुद्धा हमारे देश में हुआ था एक ऑपरेशन, जहां पर हमने इंदिरा गांधी जी के टाइम में परमाणु बम बनाया था। तब वहां पर जो देश थे वो माने नहीं थे कि नहीं नहीं ऐसी कर रहे हैं, मजाक कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं हो सकता। फिर पोखरण 2 हुआ था अटल बिहारी वाजपेयी के टाइम में, तब जाके माने थे यहाँ पर।
भारत वहां पर परमाणु अपने मान गया थे कि लोग दूसरे देश जो मान गए थे कि हाँ परमा भारत के पास भी परमाणु शक्ति पहुंच गई है। उस वक्त अमेरिका भी तो इधर उधर भागने लगा कि मुझे भी चाहिए, मुझे भी चाहिए, बम चाहिए, मुझे बम चाहिए। तो यहाँ पर ये भी पाकिस्तान भी भागा था बम लेने के लिए। अब उस वक्त क्या था, अंकल सैम इस पाकिस्तान की मदद किया करता था। अंकल सैम बोले तो अमेरिका, अमेरिका पाकिस्तान के फेवर में था। भैया अंकल सैम जो है जहाँ अपना फायदा देखता है, यानी कहें कि अमेरिका जहाँ अपना फायदा देखता है वहाँ है। आज की डेट में भारत का वो इतना अच्छे अच्छे रिश्ते लेके आ रहा है ना भारत के, मतलब कि हम भारत के साथ हैं, ये दोस्ती, ये सारा बस अपने फायदे के लिए। वहाँ जिस दिन फायदा खत्म वो अपना पलटी मार जाएगा। तो ये है। अब यहाँ पर क्या हुआ, 1972 के अंदर पाकिस्तान इतनी आसानी से मानने वाला नहीं था। 1972 के अंदर पता है कि इसकी हार हुई थी, भारत और पाकिस्तान के जो युद्ध हुआ था उसमें पाकिस्तान की हार हुई थी। अब पाकिस्तान की जो हार हुई थी उससे इतना ज़्यादा ये मतलब खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, इसकी वो वाली वो हुई थी कंडीशन थी। अब ये इतना ज़्यादा खुंदस खाए बैठा था देश के साथ, भारत के साथ, ये बात थोड़ा करना था उस वक्त। तो भारत को लगा कि यार इससे तो बात करनी चाहिए, सही ढंग से इससे बात करेंगे और ये एग्रीमेंट हमें करवाना चाहिए कि एक दूसरे के रिएक्टर्स के बारे में तो हमें बताना है। तो ये एक ऑपरेशन चलाता है भारत और 1987 में ये ऑपरेशन चलाया जाता है। उस ऑपरेशन का नाम होता है ब्रास टैक्स। ब्रास टैक्स एक, एक ऑपरेशन होता है जिस जिसके तहत क्या होता है कि भारत, यहाँ पर पाकिस्तान है, ये पाकिस्तान कुत्ते जैसी की शक्ल है इसकी, ठीक है, एक ऐसी पूंछ सी बना दो इसकी, हाँ ठीक है। तो यहाँ पर अपना प्यारा भारत है। तो यहाँ पर जो बॉर्डर लगता है ना राजस्थान का, तो वहाँ पर उस रेगिस्तान में भारत अपने पाँच लाख सैनिक उतार देते हैं। उस पाँच लाख सैनिकों में तीनों की तीनों सेनाएं होती हैं, <laughs> इवन कहें तो एयरफोर्स, मिलिट्री, नेवी, ये सारी आई हुई होती हैं वहाँ पर। तो यहाँ पर ये एक अभ्यास चल रहा होता है, अभ्यास इस चीज़ का कि अगर परमाणु का हमला हो जाए यानी न्यूक्लियर पावर, न्यूक्लियर अटैक हो जाए तो उससे उससे कैसे निपटा जाएगा। तो ये एक वहाँ पर क्या कह सकते हैं कि एक्सरसाइज चल रही थी। अब अंकल सैम क्या कर रहा था, ऊपर से सैटेलाइट से इमेज खींच खींच कर ले लेकर पाकिस्तान को भेज रहा था और कह रहा था कि देखो देखो तुम्हारे ऊपर कभी भी ये अटैक कर सकते हैं। अब पाकिस्तान बेचारे की इतनी ज़्यादा बुरी हालत थी और पाँच लाख सैनिकों को कहाँ पर रोक पाएगा। देखिए पाँच लाख सैनिक का मतलब है कि वर्ल्ड वॉर टू के अंदर इतने सैनिक कभी इकट्ठा भी नहीं हुए थे, या फिर नाटो के जितने भी देश हैं उनकी जितनी भी सेनाएं हैं वो एक साथ कभी भी एक साथ इतनी नहीं आई थी। ये इतनी मतलब इतिहास में पहली बार था कि किसी देश ने किसी दूसरे देश की बॉर्डर के ऊपर पांच लाख सैनिक खड़े कर दिए हों इतनी संख्या के अंदर। अब पाकिस्तान बेचारा सोच रहा है कि यार इतनी सेना तो हमारे पास है भी नहीं कि हम इनका मुकाबला कर पाए, ना हमारे पास असला है इतना कि हम यहाँ पर इनका मुकाबला कर पाए। उस वक्त इसके ऊपर इतना दबाव आ गया था, भारत के ऊपर भी दबाव आ रहा था कि आप ये क्या कर रहे हो, कि मारोगे क्या बच्चे को, हम यार पिता थोड़ा मारेगा, पिता तो एक बार डरा रहा था अपने बेटे को। तो वहां पर जो पाकिस्तान है इसको इतना मतलब प्रेशराइज हो गया था कि यार अब तो करना पड़ेगा, इसने हाई अलर्ट लगा दिया था उस वक्त। अब यहाँ पर क्या हुआ, ये सामने से आता है कि ठीक है जी, ठीक है पिता, हम मानते हैं आपकी बात को और कर लीजिए, एग्रीमेंट कर लीजिए। तो यहाँ पर ये एग्रीमेंट होता है उस वक्त, और 1991 के अंदर, 98 के, 1988 के अंदर तो साइन हो जाता है, 1991 के अंदर इसको रेक्टिफाई किया जाता है। हमने कहा कि ठीक है, हम इसके ऊपर थोड़ा विचार विमर्श करते हैं, और तब से ये समझौता चलता आ रहा है। क्लियर हुआ? अब भारत और पाकिस्तान के बीच में और भी कुछ विवाद हैं, उनके बारे में भी हम जान लेते हैं। सीमा पर आतंकवाद, देखिए टेररिज्म तो आ, कह सकते हैं कि पाकिस्तान की एक तरीके की मतलब पैदाइश ही समझो वहां से, मतलब वहीं से पैदा हो रहे हैं। अपनी भूमि को वो लोगों को, उन लोगों को यूज करने दिए जा रहे हैं जो टेरर, जो आतंक फैलाते हैं, लोगों को मारते हैं। अब भारत ने बार बार इनको कहा है कि देख लो, संभल जाओ, कर लो अपना थोड़ा बहुत इंतजाम इसको, अगर ऐसा ही चलता रहेगा। देखिए एफ पहले ऑलरेडी जो देश है ये पाकिस्तान जो ग्रे लिस्ट के अंदर पड़ा है, यहाँ पर इन्वेस्टमेंट आ नहीं रही है, इनकी फॉरेस्ट रिजर्व इनका खाली होता जा रहा है, दूसरों से, दूसरे देशों से ये पैसे मांग मांग कर अपना देश चला रहे हैं। यहाँ के जो लोग हैं, सरकारी लोग हैं, वो ट्विटर पर इनके अकाउंट को हैक कर करके ये बोल रहे हैं कि देखिए इनके इमरान खान के अकाउंट को हैक कर लिया था और कह रहे थे कि देखो हमें सैलरी दे दो, हमारी सैलरी नहीं मिल रही है। तो इवन इतनी बुरी हालत है, फिर भी ये अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है और ये आतंकवाद को बढ़ावा देने में अभी भी लगा हुआ है। कोई भी ठोस कदम इसने उठाए नहीं आतंकवाद को रोकने के, अब तभी के तभी ये ग्रे लिस्ट में पड़ा हुआ है। ठीक है, एफ ए टी एफ का आपको पता है, तो अभी इसको इसने कोशिश की थी कि मैं एफ ए टी एफ के, एफ ए टी एफ यानी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स से मैं बाहर आ जाऊं, इसकी ग्रे लिस्ट से बाहर आ जाऊं और मेरे देश के अंदर इन्वेस्टमेंट हो जाए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, ये वापस उस ग्रे लिस्ट में पड़ा है। अब यहाँ पर क्या हुआ, भारत की वैसे कोशिश थी इसको ग्रे लिस्ट से भी लास्ट की लिस्ट यानी ब्लैक लिस्ट में डाल पाए, लेकिन ये उसमें जा नहीं पाया। खैर उसका एक अलग तरीका है, उसको फिर हम कभी फिर कभी डिस्कस करेंगे। फिर एक 1960 के अंदर एक समझौता हुआ था जो वर्ल्ड बैंक भाई साहब ने करवाया था दोनों देशों के बीच में, सिंधु जल समझौता। सिंधु जल समझौते के अकॉर्डिंग क्या थी कि जो नदियां भारत से बह रही हैं उस नदियों का कुछ पानी, कुछ उन, कुछ नदियों का पानी जो है वो पाकिस्तान के अंदर जाएगा। वो कौन कौन सी थी? इन इंडस, झेलम और चेनाब। इनका 80% पानी जो है वो भारत यूज, पाकिस्तान यूज करेगा। और जो तीन नदियां और रह गई थी ना, रावी, ब्यास, सतलुज, इसका 80% पानी जो है वो भारत यूज करेगा। तो ये एग्रीमेंट हुआ था उस वक्त। अब यहाँ पर उस एग्रीमेंट में भी कुछ भारत के, भारत ने टेक्निकलिटी मतलब एक लूप निकाल लिया। उसमें ये लूप क्या कह सकते हैं कि उस वक्त ये एग्रीमेंट हुआ था तो कहा गया था कि आप इसका पानी जो है वो जा रहा है ना, भले ही 80% पानी पाकिस्तान में जा रहा हो तीन नदियों का, लेकिन आप उन उस पानी के ऊपर हाइड्रो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी मतलब कि पानी का यूज करते हुए आप इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हैं। और उसके लिए क्या करना पड़ेगा, उनके ऊपर डैम बनाना पड़ेगा, और डैम बनाने से ही वहां पर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी। तो भारत ने क्या किया, वहां पर डैम बनाने स्टार्ट कर दिए और ये पाकिस्तान भाई साहब पहुंच गए, देखो देखो हमारी जो ये समझौता हुआ था, ये संधि हुई थी, उसका यहाँ पर ये उल्लंघन कर रहे हैं। लेकिन एक्चुअल में कोई उल्लंघन नहीं था, उस लिस्ट को शायद इन्होंने या फिर उस एग्रीमेंट को पाकिस्तान ने सही से पढ़ा नहीं होगा, कोई ना अब पढ़ लेगा अच्छे से। तो ये हो गया एक सिंधु जल समझौता।
अब Siachen Glacier को लेकर जहां पर सबसे ऊंचा, विश्व का सबसे ऊंचा, सबसे घातक युद्ध क्षेत्र है, वहां पर दोनों देशों के जो सैनिक है वहां पर आपस में तनावपूर्ण की स्थिति में रह रहे हैं। तो ये सब ये सब चीज़ें भी अभी भी नहीं सुलझी हैं Siachen Glacier को लेकर। एक Sir Creek का मामला है जो 96 किलोमीटर इसकी एक लंबी पट्टी है, जहां पर क्या है कि पाकिस्तान कह रहा है कि देखो Sir Creek हमारा है। एक्चुअल में क्या हुआ था, जो सिंध उस वक्त 1914 यानी 1914 में जो सिंध का जो गवर्नर था और जो यहाँ का कच्छ के राव महाराज थे, इन दोनों के बीच में एक एग्रीमेंट पे साइन किए गए। उस एग्रीमेंट में आर्टिकल 9 और आर्टिकल 10 के अंदर अलग-अलग व्याख्या दी गई थी। एक्चुअल में व्याख्या क्या दी गई थी, सिंध का ये जो ये है, ये मैं मान लेता हूँ ये है Sir Creek. Sir Creek जो है ये सिंध वालों ने तो कहा, जो उस वक्त गवर्नर थे उन्होंने अपने मैप में दिखा दिया, ठीक है। इधर भारत ने भी इसको अपने मैप में दिखा दिया। एक तरीके से ये इंटरप्रिटेशन अलग-अलग हो गई थी। अब क्या हुआ, जब देश आजाद हुआ तो यहां पर पाकिस्तान बोला कि ये हमारे पास है, ये पूरा का पूरा ये हमारे पास रहेगा Sir Creek. लेकिन भारत ने कहा कि चलो ठीक है, तुम इसको मान रहे हो ना, तो एक काम करते हैं, इसको हाफ हाफ कर लेते हैं, हाफ तुम ले लो, हर हाफ हम ले लेते हैं Sir Creek वाला। इसकी जो 96 किलोमीटर की एक लंबी पट्टी है, ध्यान रखना, इसकी जो लेंथ है वो 96 किलोमीटर है। अब भारत ने तो बोला कि इसको हाफ हाफ कर लेते हैं, पाकिस्तान बोला कि नहीं नहीं, हाफ हाफ कैसे कर लेंगे, हमारी तो नाव ही नहीं गुजरेंगे इससे। तो भारत ने कहा कि चल भाग यहाँ से, हम तुमको हाफ भी नहीं देते हैं, पूरा ही हम लेंगे यहाँ पर। तो ये बात हो गई थी यहाँ पर Sir Creek को लेकर। दूसरी चीज, यहाँ पर जम्मू और कश्मीर का पुनर्गठन 2019 के अंदर 5 अगस्त को एक जो रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट जो पास पारित हुआ था, जिसके अंदर जम्मू कश्मीर को दो अलग अलग हिस्सों में बांट दिया गया था, यूनियन टेरिटरीज में बना दिया, इनमें कन्वर्ट कर दिया गया था। जम्मू कश्मीर को एक यूनियन टेरिटरी बनाया गया था विद विद लेजिस्लेचर, यानी वहां पर विधानसभा का गठन भी होगा, यानी मुख्यमंत्री होगा। और लद्दाख को एक यूनियन टेरिटरी बना दिया गया था, कोई भी वहां पर विधानसभा नहीं होगी। क्लियर वहां पर। अभी वहाँ जो जम्मू कश्मीर के अंदर परिसीमन चल रहा है कि कितनी सीटें वहाँ पर देनी है, तो अभी चल रहा है, आने वाले टाइम में सारी चीज़ें हो जाएंगी और वहाँ पर भी मुख्यमंत्री चुना जाएगा। तो इस चीज़ को लेकर भी पाकिस्तान ने बार बार हर जगह जाकर अंतर्राष्ट्रीय मंच के ऊपर कहा है कि देखो देखो हमारा साथ दो, और भारत ने क्या है कि जम्मू कश्मीर का जो एक इसको एक तरीके से आज़ाद कश्मीर कहने की कहते हैं कि जम्मू कश्मीर के लोग आज़ाद हैं, इनको एक अलग देश मिलना चाहिए खुद, जबकि पीओके यानी पाक पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर खुद उसके ऊपर अपना अधिकार करके बैठा है। तो ये दोगलापंती करता आया है हमेशा से। तो इसके ऊपर इसने हमेशा हर मंच के ऊपर आवाज़ उठाई है कि देखो ये कश्मीर के ऊपर ये जातियाँ करें। एक्चुअल में इसकी कभी किसी ने सुनी नहीं है, सुनेगा भी कौन, इतनी तो हिम्मत ही नहीं है ना, हैसियत भी नहीं है इतनी। चलिए, ये रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट हो गया टू थाउजेंड नाइनटीन में। अब क्या है भैया, आगे की राह क्या हो सकती है? आगे की राह ये हो सकती है कि दोनों देश जो फरवरी के अंदर 2021 में दोनों देशों के बीच line of control, line of line of control और जो भी जितने भी लाइन्स हैं या फिर सम, सभी क्षेत्र हैं जहां पर इन्होंने युद्ध विराम की एक सख्त पालन करने की भी सहमति जताई है, लेकिन उसको देखकर लग नहीं रहा है जैसे हालात हैं दोनों देशों के बीच में कि उसका काफ़ी टाइम तक पालन किया जा नहीं पालन किया जा सकता है। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान जो है वो भारत के बराबर आने की बार बार एक उसने कंपटीटर मान लिया है कि भारत जो है वो एक मेरा कंपटीटर और मुझे तो उसके बराबर आकर ही रहना है। वो उसके लिए हर कदम अपनाने के लिए तैयार बैठा है और अपनी इस जिद के तहत भैया पाकिस्तान अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा। दूसरी चीज़ ये है कि पाकिस्तान के अंदर जैसी कंडीशन है, जैसी कंडीशन बोले तो वहाँ पर लोकतांत्रिक तो है ही नहीं, डेमोक्रेसी तो है ही नहीं। डेमोक्रेसी क्यों नहीं है? क्योंकि जो है वहाँ पर सेना तो राज कर रही है। अब जो सेना राज कर रही है एक तरीके की कठपुतली है ना, इमरान खान वहाँ पे बिठा रखे हैं, तो उनकी कौन सुन रहा है वहाँ पे? तो एक दंतविहीन नागरिक सरकार है वहाँ पर, कुछ कर नहीं सकती, सिर्फ सामने बैठे हैं। और जो न, जो मिलिट्री है और जो मिलिट्री है और यहाँ पर जो दंतविहीन नागरिक सरकार है, इन दोनों के बीच में अभी भी कोई सही ढंग से वार्तालाप नहीं हो पा रही है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पर चल रही है, तो इस चीज़ को सुलझाना उस देश की मतलब बनता है कि हाँ वो संभालें। अब देखिए काफ़ी सारे कहेंगे कि उस देश की प्रॉब्लम है, ये उनको संभालनी चाहिए, आ, तो इससे भारत को क्या फ़र्क पड़ेगा? इससे भारत को फ़र्क पड़ता है। आपके पड़ोस में अगर लड़ाई हो रही है तो उसका अफेक्ट आपके घर पे आके तो पड़ेगा पड़ेगा ना, उसका कोई दूसरा फ़ायदा उठा लेगा। जैसे चीन यहाँ पर उठाने के लिए तैयार बैठा ही है पूरा का पूरा कुछ सालों के अंदर, या फिर कहें कि अब तो बिल्कुल बिक ही चुका है, कुछ सालों के अंदर एक दूसरे मतलब ये चीन का कॉलोनियल मतलब कि उसकी बस्ती बन के रह जाएगा ये, तो भारत के ऊपर उस चीज़ का असर पड़ेगा। तो ये सब चीज़ें जो थी ये एग्रीमेंट के तहत आपने देख लिया। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो समझ में आई होगी। समझ में आई होगी तो थोड़ा बहुत भैया हमें भी समझ लो। समझ कैसे लोगे? लाइक करके सब्सक्राइब कर लो चैनल को। और हाँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट बात, अरे सर इसकी पीडीएफ कहाँ मिलेगी? पीडीएफ मिल जाएगी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, उस चैनल को जाकर ज्वाइन कर लीजिए, आपको वहाँ पर पीडीएफ मिल जाएगी, तुरंत मिल जाएगी। जैसे ही आपने वीडियो देखी और आप तुरंत पहुंचे, आपको वहाँ पर इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। क्लियर? उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये अच्छी लगी होगी और ज़्यादा ही पसंद आ गई है तो शेयर जरूर कर देना वीडियो को भी और चैनल को। तो अग, अग, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching this video.